My Mini Bagicha में मेरे सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है। होप आप लोग सभी ठीक होंगे और मेरी तरह ही गार्डनिंग में बिज़ी होंगे, क्योंकि जितने भी प्लांट लवर होते हैं उनको ये वाला समय बहुत अच्छा लगता है। यानी जो सीजनल प्लांट लगाने का टाइम होता है विंटर का, वो बहुत अच्छा लगता है। हालाँकि अब समर आने वाली है, लेकिन फिर भी प्लांट अभी बहुत अच्छे चल रहे हैं और एक दो महीने अभी बहुत अच्छे चलेंगे। तो यहाँ मैं आज आपको बताना चाहती हूँ कि कुछ पॉइंट्स आप फॉलो करिए, जैसे मैं फॉलो करती हूँ तो गार्डन को बहुत ही सुंदर बना सकते हैं। मेरा गार्डन बहुत ही छोटा है, लेकिन मैंने कुछ इस तरीके से बनाया है कि वो बहुत, मतलब बहुत सारे प्लांट उसमें आ पाएँ और बहुत अच्छा दिखता है, बहुत सुंदर दिखता है। तो मुझे तो बहुत अच्छा लगता है। होप आप लोगों को भी पसंद आए। तो इसलिए मैं आप लोगों को कुछ ऐसे पॉइंट बताना चाहूँगी जिससे कि आप भी गार्डन को काफ़ी सुंदर बना सकते हैं। तो यहाँ देखिए, सबसे पहले ना मैं आपको बताऊँगी कि मैंने अपने गार्डन में बहुत सारे वाटर फाउंटेन लगा रखे हैं जो कि गार्डन को बहुत सुंदर बनाते हैं। साथ में इसकी जो आवाज़ होती है वो बहुत अच्छी लगती है और जितने भी बर्ड्स वगैरह जो गर्मियों में प्यासे रहते हैं ना, वो यहाँ आके पानी बहुत ही अच्छे से पीते हैं। तो मेरे गार्डन में बहुत सारे बर्ड्स खेलते रहते हैं और इसमें नहाते हैं, पानी पीते हैं। तो दोनों ही बातें हैं, मुझे बर्ड्स भी बहुत पसंद है, साथ ही वाटर फाउंटेन बनाना भी बहुत पसंद है। तो कुछ फाउंटेन मैंने अपने आप से बनाए हैं, खुद क्रिएट करे, और कुछ इस तरीके से जो रेडीमेड वाले आते हैं आर्टिफैक्ट्स, उसमें भी फाउंटेन आते हैं। तो कुछ इस तरीके के फाउंटेन्स लगाएँ, कुछ आर्टिफैक्ट्स लगाए मैंने, और साथ ही में कुछ मैंने इस तरीके के स्टैंड लगाए हैं जिससे कि गार्डन में बहुत सारे प्लांट आ गए और उनको एक इस मतलब हाइट भी मिल गई है। जब आप हाइट पे प्लांट को रखते हो तो वो बहुत अच्छे से विजिबल होता है। और यहाँ देखिए बहुत सारे मैंने ट्रे गार्डन बनाए, ये भी गार्डन को बहुत ही खूबसूरत बनाते हैं। तो जब हम ट्रे में एक कोई छोटा सा गार्डन क्रिएट करते हैं ना, तो बिल्कुल ही अलग सा दिखाई देता है। जैसे आप प्लांट खरीद के ला के लगा लें, ये एक अलग बात है, लेकिन आप कुछ क्रिएटिव वर्क करें, ये एक अलग बात आ जाती है। इससे गार्डन बहुत ही प्यारा दिखता है। और साथ ही कुछ ऐसे स्टैंड लगाए हैं, देखिए मैं आपको सारे स्टैंड भी दिखाती जा रही हूँ जो कि मेरे गार्डन में हाइट दे रहे हैं प्लांट्स को, और इससे भी गार्डन बहुत खूबसूरत दिखाई देता है। तो आप भी प्लांट्स को कुछ हाइट दे के रखें, कुछ इस तरीके के स्टैंड लगाएं, उससे भी गार्डन बहुत ही प्यारा लगेगा। साथ में ही मैंने कुछ बड़े-बड़े प्लांट भी लगाए हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं कि सीजनल प्लांट तो बहुत ही छोटे हाइट के होते हैं, लेकिन जितने भी हमारे जैसे इंडोर प्लांट आपको दिखाई दे रहा है, ये एरिका पाम है, ये बहुत अच्छी हाइट का है, बहुत ज़्यादा देखिए आप हट को मेरे टच कर रहा है। और साथ में ही प्लूमेरिया के प्लांट, ये भी बहुत बड़े-बड़े प्लांट मैंने ड्रम में लगाए हुए हैं। तो इस तरीके के बड़े-बड़े प्लांट लगा के भी हम गार्डन को बहुत ही खूबसूरत बना सकते हैं। तो प्लूमेरिया का ये जो प्लांट है, इस, इसके जो पत्ते हैं ना वो जाड़ों में झड़ जाते हैं, तो इसलिए भी आपको कुछ सूना-सूना दिखाई दे रहा है।
और साथ ही में देखिए बहुत सारे मैंने हैंगिंग बास्केट लगाए जिससे गार्डन में बहुत सारे मैं प्लांट भी लगा पाती हूँ छोटे से गार्डन में और हैंगिंग बास्केट से ना गार्डन बहुत ही सुंदर लगता है। तो ये देखिए रेलिंग मैंने लगाई है और उसके ऊपर भी मैंने कुछ इस तरीके से फंसाने वाले गमले लगाए हैं और साथ में ही फिर एक आ जाता है हमारे प्लांट। तो यहाँ मैंने बहुत सारे सीजनल प्लांट लगाए साथ में आप ये देख सकते हैं ये कतार है सारी की सारी डेजी प्लांट की और डेजी प्लांट जो है वो बहुत ही खूबसूरत फूल देता है। ये देखिए कितने प्यारे प्यारे कलर में इसमें फूल आए हुए हैं और मैं आपको जो भी खिल गए वो आपको दिखाती हूँ। बहुत ही सुंदर कूल से इसके फ्लावर है और बहुत ही कूल सा इसका जो कलर है वो बहुत प्यारे हैं। मतलब बहुत मन को ठंडक देने वाले इसके फूल हैं और बहुत ही प्यारा एक ही प्लांट लगा हुआ है बड़े से गमले में और बहुत बुशी हो जाता है ये प्लांट और फूल भी भर के आते हैं। तो ये मैंने फ़र्स्ट टाइम ही लगाया है, मैंने इससे पहले कभी नहीं लगाया था इस प्लांट को, लेकिन बहुत अच्छा रिज़ल्ट लगा। अब आने वाले टाइम में मैं इसको हमेशा लगाऊँगी। और ये डॉग फ्लावर, ये देखिए बिल्कुल जब स्टार्टिंग थी तब मैंने लगाया था, कटिंग कर दी थी एक बार जैसे फूल गए तो बहुत ज़्यादा बुशी हो गया। साथ में ही हमारी ये बहुत सारी पिटोनिया लगी हुई है जो कि कुछ तो ब्लूम करने लगी है, अभी कुछ को मुझे वेट करना पड़ेगा और जब ये एक साथ ब्लूम करेगी तो ये बहुत ही खूबसूरत दिखाई देगी। और कुछ इस तरीके से देखिए हैंगिंग बास्केट मैंने लगाई हुई है और यहाँ हमारे कुछ डायंथस के प्लांट और कुछ मिनिएचर वाली पेंजी है। तो इस तरीके के प्लांट्स भी मैंने लगाए हैं अपने गार्डन में कुछ सुंदरता बनाने के लिए। यहाँ वाटर फाउंटेन के पास मैंने ये पेंजी लगाई है। तो इस तरीके से टेरेस गार्डन को सुंदर बनाने के लिए कुछ इंडोर प्लांट, कुछ आउटडोर प्लांट और कुछ सीजनल प्लांट हमें लगाने चाहिए। जैसे कुछ फूलों के जहाँ पे धूप आती है और कुछ इंडोर प्लांट जहाँ पे धूप नहीं आती है, जिनको सेमी शेड में रखा जाता है। तो बस इसी तरीके से आप अपने गार्डन को सुंदर बना सकते हैं। साथ ही आप कुछ कॉर्नर्स क्रिएट करिए कुछ आर्टिफैक्ट्स के साथ और कुछ प्लांट्स के साथ, जो कि आपके गार्डन को बेहद खूबसूरत बनाएंगे। जैसे कि मैंने बहुत सारे कॉर्नर क्रिएट करें अपने गार्डन में, कुछ फाउंटेन के साथ में, कुछ आर्टिफैक्ट्स के साथ में। और साथ ही ना आपको अपने गार्डन में एक फोकल पॉइंट भी बनाना चाहिए। जब आप एंटर करें तो सीधे आपकी निगाह उस पर पड़े और वो जो आपका फर्स्ट इंप्रेशन होगा वही आपका लास्ट इंप्रेशन होगा। तो जैसे ही आप गार्डन में एंटर करेंगे और सामने आपके एक सुंदर सा अगर आर्टिफैक्ट कुछ प्लांट्स के साथ में रखा होगा तो सबसे ज़्यादा जैसे ही उस पर निगाह जाएगी तो आपके गार्डन की जो खूबसूरती है ना वो आंखों के अंदर आ जाएगी। तो इस तरीके से आप अपने गार्डन को बहुत ही खूबसूरत बना सकते हैं इन छोटी-छोटी सी बातों को याद रख के, छोटे-छोटे से पॉइंट्स को याद रख के। और घर में ही आपके कोई ऐसी चीज़ें हों जो आपने रिजेक्ट कर दी हो आर्टिफैक्ट्स में, वो भी आप अपने गार्डन को, अपने ट्रे को सुंदर बनाने के लिए यूज़ कर सकते हैं।
और कुछ मिट्टी की चीज़ें जैसे उर्ली वगैरह होती है और आपके यहाँ अगर पाइप वगैरह पड़े होते हैं पीवीसी तो उनको लेकर भी आप कुछ मशरूम क्रिएट कर सकते हैं। मैंने भी अपने गार्डन में कुछ लगा रखे थे, कुछ आंधी में गिर गए तो मैं फिर से बनाऊँगी और आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। वो भी गार्डन को बहुत ही खूबसूरत बनाते हैं, बहुत ही सस्ते में बन जाते हैं और बहुत ही खूबसूरत भी लगते हैं। तो आपको कैसा मेरा वीडियो लगा, आपके लिए कुछ भी यूज़फुल रहा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए। इसी के साथ साथ okay friends, take care, bye, happy gardening.